चलिए भाई, हफ्ते का आखिरी है, फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन की तैयारी करनी है हमको आज इस शो मुनाफे की तैयारी में, और है बड़ा इंपॉर्टेंट दिन। हाँ नहीं, वीकेंड आगे खड़ा है वो अपनी जगह, बारिश बहुत होगी वो अपनी जगह, लेकिन कई सारे इंपॉर्टेंट चीज़ों पे हम रिएक्शन देने वाले हैं। हेडलाइन में बहुत ब्यूटीफुली प्रोड्यूसर साहब ने कैप्चर कर रखा था। मिसाल के तौर पे हैवी वेट दिग्गज कंपनी टीसीएस के क्यू वन रिजल्ट्स कल शाम को आए हुए हैं, उस पर रिएक्शन और टीसीएस के नंबर्स का शायद रब ऑफ बाकी हैवी वेट आईटी कंपनीज पे पड़ रहा होगा। यूएस में कुछ इंपॉर्टेंट प्रिंट शाम को आने थे। एक सबसे इंपॉर्टेंट उनके रिटेल महंगाई के आंकड़े जून महीने के, और साथ साथ जॉबलेस क्लेम्स के नंबर्स आने थे। पर जॉबलेस क्लेम से ज़्यादा इंपॉर्टेंट था सीपीआई, तो हर जगह हेडलाइन वही ग्रैब कर रहा है। इनफैक्ट जॉबलेस क्लेम्स तो ढूंढना पड़ा था नेट पे सर्च करके कि आंकड़ा कैसा है, क्योंकि हर जगह सिर्फ रिटेल इन्फ्लेशन की चर्चा बहुत है। और आज भी इक्वली इंपॉर्टेंट सेशन खड़ा है डेटा पॉइंट न्यूज़ फ्लोज के लिहाज से। यूएस का इन्फ्लेशन अपनी जगह, हमारा खुद का इन्फ्लेशन प्रिंट आना है भाई आज शाम को साढ़े पाँच बजे, वो भी इंपॉर्टेंट है। हालांकि कल शक्तिकांत दास साहब ने कहा है अभी रेट कट वगैरह की बातें करना तो बहुत जल्दबाजी है, इसके बारे में सोचे ना, इस तरह के व्यूज आए उनके, पर फिर भी इन्फ्लेशन प्रिंट नज़र में रखना जरूरी है। इस पर आएंगे, बातचीत कर लेंगे। आईआईपी के नंबर्स डेटेड रहते हैं लेकिन आएंगे, उस पर चर्चा होनी है। एचसीएल टेक एक और आईटी कंपनी आज अपने रिजल्ट्स घोषित करेगी। हमारे यूएस में बड़े बड़े बैंक्स के नंबर्स आने हैं। नीरज जी से उस पर अपन लोग मंडे को चर्चा कर रहे होंगे, क्योंकि मार्केट मूविंग हो सकते हैं ये रिजल्ट जब आज शाम को आ रहे होंगे। और फ्राइडे है तो सेंसेक्स की वीकली कॉन्ट्रैक्ट्स की एक्सपायरी का दिन भी है, और अब तो बीएसई के सेंसेक्स बैंकेक्स के भी जलवे हैं, ये भी मार्केट मूविंग एक्सपायरीज हो चुकी हैं, इसीलिए इंपॉर्टेंट ये भी। लेकिन वीरू, गिफ्ट निफ्टी इंडिकेट कर रहा है कि इन ग्रीन पर होगी ठंडी सी शुरुआत, तीस चालीस पचास पॉइंट के आसपास सुबह से इन ग्रीन कामकाज। कैसा मूड और क्या तैयारी?
बिल्कुल बिल्कुल आशीष, आई थिंक कोई बहुत बड़ा, इनफैक्ट जब हम morning call कर रहे थे उस वक्त करीब करीब साठ अंकों का इजाफा था। Now it's forty five, that means हम आज खुलते ही साथ एक बार फिर से अपने बहुत स्ट्रॉन्ग स्ट्रगलिंग जोन को स्ट्राइक करेंगे। It's two four four double zero. Meanwhile जरा एक बार आप दूसरे इंडिकेटर्स लेके आइए और डाउ जोन्स फ्यूचर्स को लेके आइए। डाउ जोन्स फ्यूचर्स की ट्रेजेक्ट्री क्या है और बाकी रेस्ट ऑफ एशिया में अगर आप देखें थोड़े से मिक्स रुझान है और डाउ जोन्स फ्यूचर्स की ट्रेजेक्ट्री एग्जैक्टली अगर आप देखें तो इस वक्त बत्तीस अंक ऊपर ट्रेड करते हुए अब करीब करीब छः अंक ऊपर है और रेस्ट ऑफ एशिया में अगर आप देखें मिक्स रुझान है। आ, तो अभी के हालात ऐसे, गिफ्ट निफ्टी करीब करीब पैंतालीस अंक ऊपर। अच्छा, एक इस कार्यक्रम में अगले कुछ मिनटों में और लगभग एक घंटे में हम देखेंगे क्या उसका मैं ब्यौरा पेश करता हूँ। नीरज जी अभी यूएस मार्केट की कमेंट्री देंगे आपको, फिर मैं Nifty Nifty Bank पर बात करूंगा। और जो मेहमानों का क्रम है उसमें आज हमारे साथ राजेश सतपुते, मानस जायसवाल, प्रकाश गाबा, आशीष बहेती, प्रशांत सावंत और शिल्पा रावत जी होंगी। और आज फंडामेंटल नोट पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ पार्थिव शाह होंगे। बट रुझान इस वक्त एज ऑफ now काफ़ी फ्लैट। आशीष, हमें खुलने के बाद अपनी डायरेक्शन आज मिलेगी। आशीष।
बिल्कुल ठीक है, तो होपफुली 9 बजे के प्री ओपन से पहले आज के सेशन की पूरी तैयारी करा देंगे आपकी। अब आइए जरा सा Global मूड माहौल को कैप्चर कर लेते हैं, उसके बाद Nifty Nifty Bank की आज की डिटेल स्ट्रैटेजी पे उतरेंगे। गिफ्ट निफ्टी फीका सा है, बिल्कुल सही कह रहे हैं वीरू, 60-70 पॉइंट वाला अब 40 पॉइंट ही हरे निशान पे, लेकिन हाँ इन ग्रीन शुरुआत होगी। पर ग्लोबली ऐसा कोई खास मूड दिख नहीं रहा है। जैसे कल सुबह तो अपन कह रहे थे यूएस में एक एक परसेंट का हैंडओवर मिला था उछाल का, एशिया कल सुबह 1 से 2% मजबूत था, तब हम नहीं चले। आज तो एशिया मिला जुला है, इनफैक्ट कुछ मार्केट स्पेन में आ गए हैं। कॉस्पी निकई देखेगा आप तो 1-2% दबाव में इस समय कामकाज कर रहे हैं। इस तरह का दबाव आया है एशिया में। डॉक्टर साहब एशिया की प्लेट फायर अप करिए, ये एशिया आपकी स्क्रीन पर आया, कई सारी पॉकेट्स अब अच्छे खासे दबाव में, प्लस यूएस के मार्केट जो हैंडओवर आया मिला जुला सा है, मिला जुला भी नहीं कहूंगा, दबाव वाला हैंडओवर है भाव के लिहाज से, कोई डाउ फ्लैट था बस। और देखिए उसके सामने एसएनपी और नैस्डैक, 1% एसएनपी का कट, नैस्डैक का 2% का कट, और ये तब हो रहा है जब हेडलाइन कह रही थी कि इन्फ्लेशन से राहत टाइप्स।
यस।
तो भाई साहब एक तो यूएस में क्या क्या निकल के आया वो समझ लिया जाए, फिर इस तरह का फिर बिहेवियर क्यों जो सब कुछ अच्छा अच्छा साउंड कर रहा है, ये भी जानने की जरूरत है। नीरज जी गुड मॉर्निंग। मामला तो आज थोड़ा सा गड़बड़ाया हुआ दिख रहा है इक्विटी के लिहाज से, ऐसा क्यों?
नहीं, ये, ये मुझे भी बहुत मज़ा आया आज की मार्केट देख के कि आप इन्फ्ले जिसका इंतजार इतने दिन से कर रहे थे और वो गिर के आया, उसके बाद इक्विटी मार्केट के लार्जर वाले बड़े इंडेक्स में ऐसी ऐसी प्रदर्शन क्यों, इसको समझना चाहिए। बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है। पहले इन्फ्लेशन समझिए आप।
हाँ, पहले इन्फ्लेशन, हाँ।
3.1 का एक्सपेक्टेशन था, कुछ लोग कहते हैं 3.2 भी आ सकता है, आया 3, तो अनुमान से नीचे आया और घटा है। पहली बात देखिए आप, ये जो आपके सामने बार लगे हुए हैं इसमें लगातार गिर रहा है मंथ ऑन मंथ और 3% पे आ गया। अब एक बार 3 का साइकोलॉजिकल लेवल टूटा अगले महीने, तो फिर बोलने में ना कि 2.5 है टारगेट, तो ये मार्केट के लिए बहुत बड़ी बात थी।
हाँ, दो के आंकड़े में आना शुरू हुआ डेसिमल में, तो मजा आ गया। हाँ, और टारगेट टू का है।
और वही चीज़ आप कोर इन्फ्लेशन में भी देखिए, लगातार मार्च से नीचे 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 आता है, वो 3.3 पे आ गया, ये भी। तो ये दोनों बहुत पॉजिटिव आए हैं। और इसके अंदर जब आप जाके देखोगे तो चाहे ट्रांसपोर्ट का आप देखो, चाहे आप घरों के किराए का देखो, चाहे आप फ्यूल का देखो या आप सर्विसेज का देखो, सब में महंगाई नरम पड़ी है। ये बहुत पॉजिटिव खबर है रेट कट के लिए। तो माहौल तो बना दिया कि भाई अब अब जो डेटा आप देखना चाहते हो रेट कट होगा। तो अब ये कॉन्टेक्स्ट सेट हो गया कि महंगाई कम हो गई है, बाइडन साहब, पावेल साहब कॉन्फिडेंट हैं कि नीचे आ रहा है, तो रेट कट का माहौल है। तो फिर मार्केट क्यों गिर गया? नैस्डैक की इतनी खारी पिटाई क्यों हो गई? वो इसलिए गिरा क्योंकि कल तक मार्केट लाइफ हाई पे खड़ा था, तो स्मार्ट इन्वेस्टर्स ने वहाँ से पैसा निकाला और पैसा डाला छोटे स्टॉक्स में जो रेट सेंसिटिव है और जहाँ बहुत बड़ी तेज़ी हो सकती है। आप 10 सेक्टर हैं एस एन पी के, उसमें से टॉप 2 सेक्टर कौन से हैं? रियल एस्टेट और इंडस्ट्रियल, जो रेट सेंसिटिव है, वहाँ बड़ी तेज़ी बनेगी। और उसी जगह रसल 2000 का इंडेक्स देखिए आप, पौने चार परसेंट की मजबूती है। इस वजह से इसमें तेज़ी बनी। दूसरा, गिरने में पूरा मार्केट नहीं, पूरा एस एन पी, पूरे IT सब गिर गए हों। टॉप 10 स्टॉक्स में से 9, हैथवे को हटा दीजिए, तो ऊपर के 9 गिरे हैं। उसमें से भी टेस्ला ने ज़्यादा गिराया क्योंकि टेस्ला 8-9% गिरा। उसमें एक खबर भी है कि उनकी जो रोबो टैक्सी आ रही थी उसके लॉन्च डिले हो गया है, तो लोग थोड़ा गुस्सा हो गए, तो उसको ज़्यादा पीट दिया। इसलिए जब आप नैस्डैक देखें या एस एन पी देखें तो उसको इस संदर्भ में देखें, अदरवाइज मार्केट में बहुत बड़ी तेज़ी का माहौल बना हुआ है। और आपको डायरेक्ट कोरिलेशन समझना है तो आप गोल्ड देख लो, 2419 डॉलर पर खड़ा हो गया, एक झटके में उसने तेज़ी मारी क्योंकि डॉलर वीक होने की संभावना बन गई, रेट कट होगा तो। तो ये पूरा यूएस मार्केट की तस्वीर है। अब 2 रेट कट होंगे या एक होंगे ये अभी हमको नहीं पता, लेकिन एक की संभावना बन गई कि सितंबर में पहला कट 25 बेसिस पॉइंट का आ जाएगा, 86% लोग ऐसा मान के चल रहे हैं। और दूसरा भी आ जाएगा, जेपी मॉर्गन ने भी अब अपना अनुमान नवंबर से घटा के सितंबर कर दिया है। तो भाई क्यूज़ अगर आप Global ले रहे हैं तो बहुत पॉजिटिव, बहुत ही स्ट्रांग है। और इधर जापान में आप देखेंगे तो यहाँ कुछ सेंट्रल बैंक ने इंटरवेंशन किया है करेंसी के मामले में, इसीलिए येन और डॉलर का जो संबंध है वो काफ़ी स्ट्रांग हो गया है। यानी जो एक सौ बासठ तक चला गया था एक डॉलर का भाव, अब वो गिर के एक सौ उनसठ हो गया है। तो ये एक इंटरेस्टिंग सिनेरियो है Global मार्केट का, जो कि काफ़ी पॉजिटिव है।
लीजिए भाई साहब, तो कोनो घबराने की जरूरत तो है ही नहीं। इन्फ्लेशन कूल ऑफ हो रहा है, शायद सब्सिक्वेंट मंथ्स में तो आपको टू पॉइंट समथिंग के आंकड़े नजर आने लगेंगे और कॉन्फिडेंस स्ट्रीट का पट रहा होगा। यूएस में अगर मार्केट्स में दबाव आया तो किसी टेस्ला हैवीवेट में आठ परसेंट का फॉल आता है, उनकी अपनी प्रॉब्लम के चलते कि उनकी ऑटोनॉमस टैक्सी जो आनी है वो डिले हो गई है और सेक्टोरल चर्निंग हुई है और कुछ नहीं हुआ है। कोई रसल बहुत मतलब ब्रॉडर मार्केट्स खूब आउट परफॉर्म कर गए, ओल्ड इकोनॉमी स्टॉक्स तो डाउ दिखा रहा है कि इन ग्रीन ही ट्रेड कर रहे थे, तो सेक्टर चर्निंग हुई है, पैसा वैसे का वैसा ही है, चैनलाइज कहीं और हो गया, बस इसको ऐसे रीड करिए। तो एक वो हो गया। हाँ, आज सुबह फिर ही सही है, फिर निक्केई इसीलिए दो परसेंट गिरा हुआ है क्योंकि शायद एक सस्पेक्टेड इंटरवेंशन है ये इनको संभालने के लिए। शायद वो रीजन हो गया कि एशिया में कुछ मार्केट जो अच्छा खासा दबाव, वो निकई खासतौर पे दो परसेंट वो अपनी प्रॉब्लम के साथ दबाव में ट्रेड करता हुआ। तो बढ़िया है Global. एक चीज आपने नहीं बताई,
हम्म।
कल बाइडेन साहब वो नेटो समिट में वॉशिंगटन में उन्होंने जेलेंस्की साहब को इंट्रोड्यूस करा पुतिन बोल के, और वो तब हो रहा था जब उसके एक घंटे बाद उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी पहली, अकेले जब खड़े होते हैं, क्योंकि उनको प्रेस को संबोधित करना था वो डिबैकल के बाद डिबेट के, और उन्होंने इंट्रोड्यूस करा जेलेंस्की को एज प्रेसिडेंट पुतिन।
हाँ नहीं, मैंने नहीं पढ़ा। हाँ। नहीं, और उसी उस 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 प्रेस कॉन्फ्रेंस में उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बोला क्या है, सिर्फ मैं लड़ूँगा, और ये जितनी खबरें चला रहे हो ना आप लोग, सब बंद करो।
यार बेचारे, मैं चाहता हूं वो लड़े। हाँ हाँ हाँ,
ए, एपी ने रिपोर्ट किया है उसको कि हाँ।
अच्छा है।
वो अभी एक और एक एक स्टेट का शायद गवर्नर है कोई जो इनके सपोर्ट में आ गया है, तो इनको और ताकत मिल रही है। अब ये अड़ गए कि लड़ेंगे हम ही, चाहे जो हो जाए।
हम्म।
तो मामला थोड़ा सा
और लीजिए एक और गड़बड़, हमारे प्रोड्यूसर साहब बता रहे हैं कि कमला हैरिस को भी ट्रंप बोल के इंट्रोड्यूस कर दिया। पक्का? ये इनको पता है, ये इनको पता, मैंने नहीं पढ़ा, ये मैंने भी नहीं पढ़ा, इसलिए मुझे नहीं पता।
ये ये मैंने नहीं पढ़ा, ये
ये प्रोड्यूसर साहब, ये सोर्सेज से, ये प्रोड्यूसर सोर्स है हमारे।
इनको होगा। हाँ।
बाकी ये तो पता है मुझे कि उन्होंने प्रेसिडेंट पुतिन के नाम से इंट्रोड्यूस कर दिया उनको। खैर ठीक है, चलता है। मैं भी भूल जाता हूँ नाम कई बार, जैसे अब कोई गेस्ट बैठा, कहीं होता है,
हम्म, कई बार होता है।
अब अब बहाना मारे तो lack of sleep, lack of sleep, लेकिन अपना भी दिमाग पैदल हो रहा है कभी कभी, इसलिए मैं कई बार गेस्ट के नाम लिख लेता हूँ। वो बेचारे पुतिन साहब भी क्या करेंगे, ओ सॉरी देखिए बाइडन साहब भी क्या करेंगे, ऐसी गलती से गलती हो जाती है।
ये इसका एक्सक्यूज आप सिंपली दे सकते हैं कि दिमाग में इतनी सारी चीज़ें चलती रहती है ना कि आप कुछ का कुछ बोल जाते हो।
हाँ, आप शायद आगे क्या बोलना है वो सोच रहा होता तो अभी भूल जाते हो, यार कौन बैठा था।
वैसे मैं एक, एक आपको बहुत दस सेकंड में एक साइंटिफिक चीज़ बताता हूँ।
ओके,
आप जितने भी प्रोफेसर्स देखेंगे, मतलब मोस्टली जितने भी डॉक्टर्स देखेंगे आप, हाँ।
एक्सेंट्रिक से,
उनकी राइटिंग बहुत ख़राब होती है।
हाँ, पढ़े लिखे लोगों की अपनी राइटिंग ठीक है यार
उनका दिमाग उनके हाथ से तेज चलता है,
उनका। अच्छा,
इसलिए वो लिख नहीं पाते उतनी तेजी से, तो जब तेज लिखो खराब हो जाएगा। एकदम साइंटिफिक है ये।
अपना तो इसका मतलब काफी स्लो है।
<laughs> जिसकी मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा हूँ जिसकी राइटिंग अच्छी है वो तेज नहीं सोच रहा है।
अच्छी नहीं है लेकिन पढ़ने लायक है।
<laughs> मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ।
आपका दिमाग स्लो है भाई, कल से अपन भी तेज तेज लिखेंगे।
<laughs>
पर ये बात सही है, लॉजिक।
नहीं नहीं, ये ये मुझे हिंदी डिपार्टमेंट की जो दिल्ली यूनिवर्सिटी की हेड थी, हेड ऑफ एचओडी, मैंने उनसे पूछा, उनकी राइटिंग इतनी खराब थी और हिंदी की प्रोफेसर, तो मैंने कहा ये ये कैसे मैडम? तो उन्होंने कहा यार मैं बहुत तेज सोचती हूँ इसलिए पता नहीं कुछ लिख जाता है सही। तो ये उन्होंने नहीं कहा, तो उससे मैंने उसका इंटरप्रिटेशन निकाला कि जो बहुत तेज सोचते, बहुत ज़्यादा दिमाग लगाते रहते, उनकी राइटिंग खराब हो जाती।
हम्म, तो फिर वीरू की हैंडराइटिंग तो बहुत अच्छी थी, वो कविता देखी थी, क्या लिखते थे अक्षर, <laughs>
अरे कविता तो मतलब एकदम जैसे एकदम टाइप टाइप का कर दिया, इतने अच्छे लिखा है।
क्या इतनी बढ़िया लिखी राइटिंग लिखी थी यार। <laughs> लो, अच्छा वीरू के पास चला जाए अब निफ्टी की स्ट्रैटेजी समझने के लिए। <clears throat> अब पहले निफ्टी कल का स्क्रीन पर रखिएगा प्लीज।
बिल्कुल परसों जैसा बिहेवियर था शुरुआत का। परसों क्या हुआ था? परसों Global संकेत अच्छे थे, गैप अप मिला, गैप के बाद ठंडे पड़े थे। कल भी ऐसी कहानी हुई, अच्छे Global समीकरणों के बीच 70-80 पॉइंट ऊपर खुला था ये निफ्टी शुरुआत में, पर परसों की तरह कल भी कोई फॉलो थ्रू मिला ही नहीं। उसके बाद फिर प्रॉफिट टेकिंग आई और अचानक एक वी, वो वी तो ऐसा लग रहा था कि किसी ने डंप कर दिया एकदम से, बास्केट सेलिंग हुई, जो भी हुआ वो एकदम से 130 पॉइंट दबाव में चला गया। फिर सेकेंड हाफ में रिकवरी और परसों से लेकिन अच्छी मीनिंगफुल ज्यादा अच्छी रिकवरी, हम फ्लैट लाइन में जाके बंद हुए। पर हाँ, रह रहे के ऊपरी स्तरों से प्रेशर बन रहा है। ऐसे में वीरू से जानना जरूरी है, ये बड़े बड़े इवेंट से पहले निफ्टी के इस तरह के बिहेवियर का थोड़ा बहुत बियर टसल जो ऑनस्लॉट बढ़ रहा है उसका क्या मायने है। ये देखिए कैसे बार्स बने हुए हैं। वीरू, थोड़ा सा चिंता बढ़ रही है। अब ये बात है कि रिकवरी आज आती है, लेकिन स्क्रीन देख देख के दिन में डर लगने लगता है बीच बीच में कि आ, आ तो नहीं गया वो दिन मुनाफा वसूली का, प्रॉफिट टेकिंग का, गिरने का। फिर संभल जाते हैं तो फिर भरोसा बढ़ जाता है हम लोगों का। लेकिन ये हो क्या रहा है स्क्रीन पे, कैसे अप्रोच करूं अब मैं निफ्टी 50 को? बैंक्स पे बात पे आता हूं।
जी हाँ, देखिए आशीष, दो चीज़ें हैं। आई मीन, एक तो थोड़ा एफ आई सेलिंग मोड में आ गए हैं, बट स्टिल अगर आप देखें ये बहुत जल्दबाजी होगा कहने में कि ये ट्रेंड बन गया है। ये हाँ दो दिन से हो रहा है। और दूसरी चीज़ है, अब तक की वीकनेस का सबसे बड़ा कारण रहा H D F C bank. उसकी वीकनेस को मतलब निफ्टी की sponsor H D F C bank कर रहा है। वही कल्प्रिट है कि Nifty Bank कल ट्वेंटी डे को टच करके आया, वही कल्प्रिट है कि निफ्टी भी कल अपने बेस को, ऑप्शन बेस को चौबीस दो सौ को, और निफ्टी अपने ऑप्शन बेस के साथ साथ टेन डे को छू के आया। और निफ्टी के और H D F C bank के अगेंस्ट रोज़ बरोज़ एक फोर्स आती है, चाहे वो रिलायंस हो, कभी निफ्टी I T हो, कभी एल एन टी हो, कभी फार्मा हो, कभी H U L I T C F M C G हो, वो आके हमको यहाँ पे एटलीस्ट चौबीस तीन सौ पचास की ट्रेजेक्ट्री में खड़ा कर देते हैं। तो ये स्ट्रगलिंग फेस है, no doubt about that. But पिछले इन दो तीन दिन की टर्बुलेंस में H D F C bank के पेन में एक बात अच्छी हुई है कि हम एक बहुत ही ओवरबॉट ट्रेजेक्ट्री से, फ्लाइंग ट्रेजेक्ट्री से थोड़ा सा कूल ऑफ होके कुछ एवरेजेस को रिविजिट किया हमने। फॉर इंस्टेंस, निफ्टी ने दो दिन में दो बार टच किया, लो लगाया ten day exponential moving average का। Nifty Bank ने कल लो लगाया twenty day exponential moving average का। कल हमारी अप्रोच क्या थी? थ्रेशोल्ड पॉइंट था three eight seven four one nine, नहीं निकले कोलैप्स होगा, शॉर्ट भी कर सकते हैं आप। और उन सर्कमस्टेंसेस में ये अपनी स्ट्रेंथ को रिकलेक्ट करने के लिए फॉर एक्सपायरी डे अगर कहीं जाएगा तो वो लेवल होगा बाईस चौबीस एक सौ पचानवे, एग्जैक्टली वही लो की ट्रेजेक्टरी थी, वहां से पुल बैक आया। तो याद रखिएगा, ट्रेडर के तौर पे दो ही चीज़ हैं बाजार में, either you trade above threshold points और you come down, और आप नीचे आए और अपने बेस को ऑप्शंस के मुताबिक या फिर एवरेजेस के मुताबिक वहां पे स्ट्रेंथ रिकलेक्ट करें तो बाय करें। आज भी यही रणनीति है आशीष। आज एचडीएफसी बैंक का फिर टेस्ट होगा, आज रिलायंस का फिर टेस्ट होगा, लेकिन अल्टीमेट टेस्ट है निफ्टी आईटी का under the leadership of I think TCS. आइए अब ऑप्शंस के स्टैट्स के साथ साथ एफआईएस के स्टैट्स को देखते हैं। एफआईएस के स्टैट्स जैसे कि मैं कह रहा था आशीष, पिछले दो दिन से प्रॉफिट टेकिंग उनकी तरफ से हो रही है, नो डाउट अबाउट that. और कल करीब करीब ग्यारह सौ सैंतीस करोड़ रुपए की सेलिंग करी, बाईस सौ करोड़ रुपए का इंडेक्स बेचा, सत्ताईस हजार कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग काट लिए, चार हजार तीन सौ बावन कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट किए। और एचडीएफसी बैंक में खासा प्रेशर था आशीष, और उनकी तरफ से पचास, पाँच हज़ार पचास करोड़ रुपए की स्टॉक फ्यूचर्स की सेलिंग थी, छब्बीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग काटे और करीब उनतालीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट किए। और आपकी देखिए जो डायग्राम आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो आशीष आप ये समझ लीजिए क्या कि, अ, आठ जुलाई के आसपास ये कॉन्ट्रैक्ट्स थे करीब करीब तीन लाख अस्सी हज़ार नेट लॉन्ग, अब ये रिड्यूस होके करीब करीब तीन लाख छः हज़ार पे आ गए हैं। यानी करीब करीब आप समझ लीजिएगा कि अस्सी हज़ार कॉन्ट्रैक्ट्स लॉन्ग शेड हुए हैं पिछले लगभग चार सेशंस में। बट अगेंस्ट that जो प्राइस डैमेज हुआ है अब तक याद रखिएगा वो बहुत कंट्रोल रहा है। आप निफ्टी पे टेन डेमा के भी ऊपर है और Nifty Bank ट्वेंटी डेमा के ऊपर है, टेन डेमा के ऊपर है। अब आते हैं आज के स्टैट्स पे। चौबीस चार सौ पे सबसे बड़े कॉल राइटर्स, चौबीस पाँच सौ पे उसके बाद के बड़े कॉल राइटर्स। चौबीस पाँच सौ weekly as well as monthly contract पे सबसे बड़ा सप्लाई जोन है। मैं फिर कह रहा हूं टू फोर फाइव जीरो जीरो और उसके ऊपर की लाइफ, उसके ऊपर के levels, it will be a transition process. चौबीस हजार के ऊपर एक ट्रांजिशन प्रोसेस थी and another take place will take place at above two four five double zero. Option base अभी आपका चौबीस तीन सौ है, दो सौ है, और दो सौ को आपको इंपॉर्टेंस इसलिए देनी है आशीष क्योंकि ठीक चौबीस दो सौ के आसपास ही आपका shortest moving average ten day exponential moving average placed है। आप देखिए आज टीसीएस के नंबर्स हैं, नम, मतलब नंबर्स का रिएक्शन देना है, और किस तरीके से कल कॉल राइटर्स चौबीस दो सौ को, सॉरी चौबीस चार सौ को और चौबीस पाँच सौ को अपने ग्रिप में लेके आए हैं। वहां पे स्ट्रॉन्ग कॉल राइटर्स कल भी विजिबल थी, बावजूद इसके कि उनको नहीं मालूम था कि टीसीएस के नंबर्स कैसे होंगे। और चौबीस दो सौ पे और चौबीस तीन सौ पे पुट राइटर्स। अब लेके आइए लेवल्स, कैसे ट्रेड करूंगा मैं। देखिए ट्रेड का थीम, ट्रेड का अगर आप देखें तो सारा का सारा समीकरण वही होगा। Either we trade above threshold points और एट बेस। लेके आइए रेजिस्टेंस को पहले डिस्कस करते हैं। आज रेजिस्टेंस क्या है देखिए, चार सौ का कॉल राइटर और उसके कन्विक्शन को देखते हुए मैंने लेवल वन ड्रॉ किया है, that's I think two four three eight one and four one nine. कल का अगर लॉन्ग है तो फर्स्ट इंस्टेंस में बिना सोचे यहां बुक कीजिएगा, भले ही दोबारा ट्रेड पंच करना पड़े फॉर लॉन्ग ट्रेड, बट यहां पे बुक कीजिएगा।
419 के ऊपर सस्टेन करे, उसका मीनिंग ये होगा, और उस वक्त आपको ये देखना है कि एग्जैक्टली बाजार की ब्रेथ कैसी है, मिड कैप्स क्या कर रहा है, रिलायंस क्या कर रहा है, आईटी क्या कर रहा है, आईटीसी क्या कर रहा है। अगर 419 के ऊपर सस्टेन हो रहा है, निफ्टी 50 की ब्रेथ अच्छी है, then it will give a swing towards 457, 483 and 527। 527 हो जाएगा तो एक बार फिर बुक कीजिएगा, फिर सोचेंगे कि स्टैट्स क्या कह रहे हैं, क्योंकि 527 के ऊपर सस्टेन करना, that means another transition process will begin. तो फिलहाल उस, उस वक्त तक के लिए हम 527 की टिप्पणी करते हैं। ऑन द कॉन्ट्रेरी, अगर पहले लेवल पर रिजेक्शन आ जाए तो आशीष ये फिर कोलैप्स होगा, 101% कोलैप्स होगा, और कोलैप्स टुवर्ड्स 242161 पॉसिबल है। और इसी के आसपास आपको फिर उस ब्रेथ को देखना पड़ेगा जो आप ऊपर की तरफ देख रहे थे। कल क्या हुआ था, इसी के पास रिलायंस चला, इसी के पास आईटीसी चला, वहाँ से स्ट्रेंथ लीक क्लिक करी, वहीं चला। तो यही ट्रेड पिक करेंगे इसी बेस वन के इर्द गिर्द, याद रखिएगा अंदर 10 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज भी है। तो हमारे पास 300, 200 के पुट राइटर और 10 डे माई, ये तीन प्रॉपर्टीज हैं बेस वन के अंतर्गत। और एक और बात याद रखिएगा, अगर आज या कल में या कभी भी बेस वन वायलेट हो रहा है, इसका मतलब ये है कि थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए अब F I S profit taking के मूड में है। इन that case 10 day का वायलेशन, ऑप्शन बेस का वायलेशन, बेस टू भी लेके आएगा। चौबीस हज़ार पैंसठ का मतलब है मंथली कॉन्ट्रैक्ट का बेस, आशीष वो आ सकता है। आशीष
ओके, ये हो गई निफ्टी 50 की आज की रणनीति। लाइए प्लीज Nifty Bank का कल का चार्ट। रिकवरी इसमें भी आई थी, पर इसमें दोनों हैवीवेट जो है ना वो डिसअपॉइंट कर रहे हैं, HDFC bank, ICICI bank. और ट्रेडेबल तो रही नहीं, पिछले कई दिनों से इस पे चर्चा हो रही है प्रोग्रामिंग्स में। कोई ना कोई निफ्टी की मदद करने के लिए स्टॉक आ जाता है, यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सिग्नल जनरेट हो रहा है। ऐसे में वीरू, Nifty Bank कैसे स्ट्रेटेजाइज करना है, क्या लेवल्स वॉच आउट करने?
हम्म देखिए आशीष, इसमें तो कोई दो राय नहीं कि हाँ, बैंक निफ्टी ट्रेडेबल थोड़ा कम है। हाँ, रिस्क टेकर्स ने पैसा बनाया है, नो डाउट अबाउट दैट। जो कंपल्सिव Nifty Bank के ट्रेडर होते हैं, जिनको मैं खुद जानता हूँ, वो पैसा बनाते हैं। दो प्रॉपर्टीज हैं इस इंडेक्स की आशीष, जरा एक बार चार्ट लेके आइएगा लंबे। तिरपन हज़ार एक बहुत स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन है, तिरपन हज़ार बावन आठ सौ, बावन पाँच सौ मिड पॉइंट है, और जो बावन हज़ार है वहाँ पे पुट राइटर भी है, बावन हज़ार के इर्द गिर्द टेंडेमा भी है, और इक्यावन आठ सौ नौ सौ के बीच में आपका ट्वेंटी डे एक्सपोनेंशियल एवरेज भी है। एच डी एफ सी के बैंक के इतने बड़े पेन के बावजूद, डायरेक्टर साहब एक काम कीजिए, स्क्रीन पे जरा क्रॉस चार्ट रखिएगा, H D F C bank versus bank Nifty. H D F C bank आपकी स्क्रीन पे आएगा आशीष। अब आप ये देखिए आशीष, H D F C bank इन एक दो तीन चार पाँच छः सात सेशंस में सत्रह सौ बानवे का स्टॉक कल लगभग 50 डेमा का लो लगा के आया 1601 का। इतने बड़े पेन के बावजूद Nifty Bank ने अब तक 10 डेमा 20 डेमा नहीं तोड़ा। ये अपने आप में उसकी एक सफलता भी है। ये उसका आई थिंक हायर लेवल्स पर सस्टेन करने की टेंडेंसी भी शो करता है। तो ऊपर का सप्लाई जोन भी है, बट अभी तक as of now 52,000 as on closing basis violate नहीं हुआ है, even the 10 day exponential moving average. तो ये, ये जो मैं बात कह रहा हूँ वो इसलिए कह रहा हूँ फॉर कंपल्सिव ट्रेडर्स और रिस्क टेकर्स। ये जो बेस वन है, जरा प्लीज पिरामिड्स लिखा एक बार जरा। पिरामिड्स में आपको क्लियरली विजिबल है तिरपन हजार पे कॉल राइटर कंफर्टेबली बैठा है विदाउट एनी टेंशन, और बावन पाँच सौ पे, बावन आठ सौ पे इन पूरी जगह पे कॉल राइटर्स परसिस्ट करते हैं। इवन उन्होंने कल एक स्ट्रॉन्ग ग्रिप लेने की कोशिश करी। क्या देख रहे हैं आप, 52,000 की कॉल ऑप्शन का आउटस्टैंडिंग ओआई ऑलमोस्ट 50% हो गया है उस स्ट्राइक के पुट के ओआई के। दैट मीन्स उसने एक ग्रिप लेने की कोशिश की है। अभी एक मैसेज भी है और एक ये टसल भी है। लेके आइए लेवल सब याद रखिएगा फॉर रिस्क टेकर्स। मेरे को नहीं मालूम एच डी एफ सी बैंक आज कैसा बिहेव करेगा, और for risk takers base one जब तक स्क्रीन पे है उसको याद रखिएगा क्या है वो, वो है करीब करीब बावन हजार पैंसठ और इक्यावन नौ सौ इकतीस। इस ट्रेजेक्ट्री के नीचे जब तक हमारा क्लोज नहीं आ रहा तब तक कोलैप्स शब्द का इस्तेमाल मैं नहीं करूंगा। रिस्क टेकर्स इसके ऊपर की टर्बुलेंस को बाय कर सकते हैं, और अगर बेस वन वायलेट हो रहा है आज में या फिर कल में, दैट मीन्स अब ये प्रेशर हैंडल नहीं कर सकता। In that case first instance में 51631 की ट्रेजेक्ट्री खुल जाएगी और even five fifty one thousand five hundred short trade accordingly. But अगर आप बेस वन पे ट्रेड पिक कर रहे हैं आशीष, उस ट्रेड को चेक करने का, एग्जिट करने का जोन है बावन चार सौ सतासी छः सौ ग्यारह। यहाँ पे शर्तिया बुक कीजिएगा। Nifty Bank अपनी जो फर्स्ट स्ट्रॉन्ग सप्लाई ट्रेजेक्ट्री है उसमें तब जाएगा जब 611 के ऊपर सस्टेन करे। 611 के ऊपर अगर सस्टेन करेगा बावन छः सौ ग्यारह के, तब एक सात सौ इक्यानवे से लेकर बावन नौ सौ बत्तीस तक का स्विंग देगा। आशीष।
ब्यूटीफुल। ये है Nifty Nifty Bank का फ्राइडे अप्रोच। CNBC Awaaz का मॉर्निंग पैनल रेडी हो रहा है, रेडी।